गणना ग्रंथ अध्याय अठारह। प्रभु ने हारून से कहा, पवित्र स्थान की सेवा में किए हुए दोषों की जिम्मेवारी तुम्हारी, तुम्हारे पुत्रों और तुम्हारे परिवार की होगी। याजकीय सेवा में किए हुए दोषों की जिम्मेवारी तुम्हारी और तुम्हारे पुत्रों की होगी। तुम अपने पिता के वंश अर्थात लेवी वंश के अपने भाइयों को भी अपने पास आने दो और विधान पत्र के तंबू की सेवा में अपनी और अपने पुत्रों की सहायता करने दो। वे तंबू में सेवा करते हुए तुम्हारी सहायता करेंगे, किंतु वे पवित्र स्थान के पात्रों और वेदी के पास नहीं जाएं, नहीं तो उनकी और तुम्हारी मृत्यु हो जाएगी। वे तुम्हारे सहायक बने और दर्शन कक्ष की देखभाल करें। कोई अनाधिकारी व्यक्ति तुम्हारे पास नहीं आ सकता। पवित्र स्थान और वेदी की देखभाल की जिम्मेवारी तुम्हारी होगी। इस प्रकार इस्राएलियों पर फिर क्रोध नहीं भड़केगा। मैंने तुम्हारे भाइयों को, लेवियों को इस्राएलियों में से चुन लिया। वे प्रभु को अर्पित हैं, जिससे वे दर्शन कक्ष में सेवा कार्य करें और तुम्हारी सहायता करें। तुम और तुम्हारे पुत्र वेदी और अंतरपट के पीछे याजक की सब क्रियाएं संपन्न करेंगे। यह तुम्हारा कार्य है। मैं तुमको वरदान के रूप में याजक का सेवा कार्य सौंपता हूँ। यदि कोई अनाधिकारी व्यक्ति समीप आएगा तो उसे मृत्यु दंड दिया जाएगा। प्रभु ने हारून से कहा, इस्राएली मुझे जो चढ़ावे अर्पित करते हैं, मैं उनकी देखरेख तुम्हें सौंपता हूँ और उन्हें तुमको और तुम्हारे पुत्रों को देता हूँ। यह एक अपरिवर्तनीय नियम है। जो परंपरागत चढ़ावे नहीं जलाए जाते हैं, उनका एक भाग तुम्हारा होगा, अर्थात सब अन्नबलियाँ, प्रायश्चित और क्षतिपूर्ति बलियाँ। यह तुम्हारा और तुम्हारे पुत्रों का भाग है। तुम उन्हें एक पवित्र स्थान पर खाओगे। उन्हें सभी पुरुष खा सकते हैं। तुम उन्हें पवित्र मानोगे। यह भी तुम्हारा भाग होगा। इस्राएलियों के जो चढ़ावे हिला हिलाकर अर्पित किए जाते हैं, उनका एक भाग मैं तुम्हें देता हूँ। यह एक चिरस्थायी नियम के अनुसार तुम्हारा, तुम्हारे पुत्रों और पुत्रियों का भाग है। तुम्हारे परिवार का प्रत्येक सदस्य उसे खा सकता है, बशर्ते वह शुद्ध हो। तेल का सब सर्वोत्तम भाग और नई अंगूरी और अन्न का सर्वोत्तम भाग, प्रभु को अर्पित प्रथम फल, मैं यह सब तुमको देता हूँ।
लोगों द्वारा अर्पित अपने खेतों के प्रथम फल तुम्हारे हैं। तुम्हारे परिवार का प्रत्येक सदस्य उन्हें खा सकता है, बशर्ते वह शुद्ध हो। इस्राएल में प्रत्येक पूर्ण समर्पित वस्तु तुम्हारी है। प्रभु को अर्पित शरीरधारियों के पहलौठे तुम्हारे हैं, चाहे वे मनुष्यों के हो चाहे पशुओं के। तुम मनुष्यों और अशुद्ध पशुओं के पहलौठों को छुड़ाने का प्रबंध करोगे। छुड़ाए जाने वाले बच्चे एक महीने की अवस्था में निर्धारित मूल्य पर छुड़ाए जाएं। उनका मूल्य पवित्र स्थान के शेकेलों की तौल के अनुसार पाँच शेकेल है। प्रत्येक शेकेल में बीस गेरा। गायों, भेड़ों और बकरियों के पहलौठे बच्चे नहीं छुड़ाए जाएं, वे पवित्र हैं। उनका रक्त वेदी पर छिड़कोगे और उनकी चर्बी होम बलि के रूप में अर्पित करोगे। यह एक सुगंध युक्त चढ़ावा है जो प्रभु को प्रिय है। उनका मांस तुम्हारा भाग होगा। हिला हिला कर अर्पित छाती और दाहिनी जांघ भी तुम्हारी है। मैं इस्राएलियों द्वारा प्रभु को अर्पित सब पवित्र चढ़ावों का एक निर्धारित भाग और तुम्हारे वंशजों के लिए एक चिरस्थायी विधान है। प्रभु ने हारून से कहा, तुम्हें विरासत के रूप में इस्राएलियों की तरह कोई जमीन नहीं मिलेगी। उनके साथ तुम्हारा कोई अपना भाग नहीं होगा। इस्राएलियों के बीच मैं ही तुम्हारा भाग और तुम्हारी विरासत हूँ। मैं लेवियों को दर्शन कक्ष में उनकी सेवा के पुरस्कार में इस्राएलियों द्वारा अर्पित दशमांश देता हूँ। इस्राएली दर्शन कक्ष के निकट कभी नहीं आए, नहीं तो इस पाप के कारण उनकी मृत्यु हो जाएगी। लेवी ही दर्शन कक्ष का सेवा कार्य करेंगे। उसमें किए हुए दोषों की जिम्मेवारी उनकी होगी। यह पीढ़ी दर पीढ़ी एक चिरस्थायी विधान है। लेवियों को इस्राएलियों के यहाँ कोई जमीन नहीं मिलेगी। इस्राएली प्रभु को जो दशमांश अर्पित करते हैं, मैं इसे लेवियों को देता हूँ। इसलिए मैंने निश्चय किया कि उन्हें अन्य इस्राएलियों के साथ विरासत नहीं मिलेगी। प्रभु ने मूसा से कहा, लेवियों से यह कहो, जब तुम इस्राएलियों से मेरे द्वारा अपने को दिए दाय भाग के रूप में दशमांश पाते हो, तब तुम उसका एक निश्चित अंश, दशमांश का दशमांश प्रभु को अर्पित करोगे। तुम्हारा यह चढ़ावा दूसरों द्वारा अर्पित खलिहान के अन्न और अंगूर के रसकुंड का दशमांश समझा जाएगा। इस प्रकार तुम भी इस्राएलियों से प्राप्त दशमांश का एक भाग प्रभु को अर्पित करोगे। तुम प्रभु का यह भाग याजक हारून को दोगे। तुमको जो कुछ भी मिलेगा उसका सर्वोत्तम और सबसे पवित्र भाग प्रभु को अर्पित करोगे। उनसे यह कहो, यदि तुम उसका सर्वोत्तम भाग चढ़ाते हो तो वह खलिहान और अंगूर के रस कुंड का सर्वोत्तम भाग समझा जाएगा। तुम और तुम्हारे कुटुंबी उसे हर जगह खा सकते हैं, क्योंकि वह दर्शन कक्ष में तुम्हारे सेवा कार्य का पुरस्कार है। यदि तुम उनमें सर्वोत्तम भाग चढ़ाते हो तो इस संबंध में तुम्हारा कोई दोष नहीं होगा। इस प्रकार तुम इस्राएलियों के पवित्र चढ़ावे अपवित्र नहीं करोगे और तुम्हारी मृत्यु नहीं होगी। गणना ग्रंथ अध्याय उन्नीस। प्रभु ने मूसा और हारून से कहा, प्रभु संहिता का यह नियम घोषित करता है, इस्राएलियों को लाल रंग की ऐसी कलोर ले आने का आदेश दो जो अदोष हो और जो जोती न गई हो। तुम उसे याजक एलियाजर को दो, वह शिविर के बाहर ले जाई जाए और वहाँ उसके सामने उसका वध किया जाए। याजक एलियाजर कलोर के रक्त में अपनी उंगली डुबोकर उसे दर्शन कक्ष के द्वार की ओर सात बार छिड़के। इसके बाद कलोर उसके सामने जला दी जाए। उसकी खाल, उसके मांस, रक्त और गोबर आदि भी जला दिए जाएं। याजक देवदार की लकड़ी, जूफा और लाल डोरे उस आग में डाल दे जिसमें कलोर जलाई जा रही है। इसके बाद याजक अपने वस्त्र धोए और जल से स्नान करे। वह फिर शिविर में आ सकता है, परंतु वह शाम तक अशुद्ध रहेगा। वह व्यक्ति जो कलोर को जलाता है, अपने वस्त्र जल से धोए और जल से स्नान करे, वह शाम तक अशुद्ध रहेगा। तब एक व्यक्ति जो शुद्ध है, उस कलोर की राख बटोर कर उसे शिविर के बाहर किसी स्वच्छ स्थान पर रखेगा और उससे इस्राएलियों के शुद्धिकरण का जल तैयार किया जाएगा। जिसने कलोर की राख बटोरी है, वह अपने वस्त्र धोए, वह शाम तक अशुद्ध रहेगा। इस्राएलियों और उनके साथ रहने वाले विदेशी प्रवासियों के लिए यह चिरस्थायी विधि होगी। जिसने मनुष्य के शव का स्पर्श किया है, वह सात दिन तक अशुद्ध रहेगा। वह तीसरे और सातवें दिन उस जल से अपना शुद्धिकरण कराएगा। इसके बाद वह शुद्ध होगा। परंतु यदि वह तीसरे और सातवें दिन अपना शुद्धिकरण नहीं करता तो वह शुद्ध नहीं होगा। प्रत्येक ऐसा व्यक्ति जिसने मृतक के शव का स्पर्श किया है और अपना शुद्धिकरण नहीं कराया, प्रभु के निवास को अशुद्ध करता है। ऐसे व्यक्ति को इस्राएल से बहिष्कृत किया जाना चाहिए। उस पर शुद्धिकरण का जल नहीं छिड़का गया है, इसलिए वह अशुद्ध है। उसकी अशुद्धता उसे लगी रहती है।
यदि कोई व्यक्ति तंबू में मर जाए तो नियम यह है, प्रत्येक व्यक्ति जो उस तंबू में प्रवेश करता है या उसमें विद्यमान है, सात दिन तक अशुद्ध होगा। प्रत्येक ऐसा पात्र अशुद्ध हो जाएगा जिस पर ढक्कन न हो। वह व्यक्ति भी सात दिन के लिए अशुद्ध हो जाएगा जो खुले मैदान में मारे हुए व्यक्ति या किसी मृतक, किसी मनुष्य की हड्डी या किसी कब्र का स्पर्श करेगा। अशुद्ध व्यक्ति के लिए जलाई हुई कलोर की कुछ राख एक पात्र में रखकर उस पर झरने का जल उड़ेला जाए। एक शुद्ध व्यक्ति उस पानी में जूफा डुबोकर तंबू पर और उसमें के सब पात्रों और मनुष्यों पर पानी छिड़के। वह उस व्यक्ति पर भी वह पानी छिड़के जिसने खुले मैदान में मारे हुए व्यक्ति या किसी मृतक, किसी मनुष्य की हड्डी या कब्र का स्पर्श किया हो। वह शुद्ध व्यक्ति उस अशुद्ध व्यक्ति पर तीसरे और सातवें दिन जल छिड़केगा। इस प्रकार वह सातवें दिन उसका शुद्धिकरण करेगा। वह व्यक्ति अपने वस्त्र धोए और जल से स्नान करे, वह शाम को शुद्ध हो जाएगा। परंतु जो अशुद्ध होने पर भी अपने को शुद्ध नहीं कराता, वह समुदाय से बहिष्कृत किया जाए, क्योंकि वह प्रभु के पवित्र स्थान को अशुद्ध करता है। उस पर शुद्धिकरण का जल न छिड़के जाने के कारण वह अशुद्ध रहेगा। उनके लिए यही विधान है जो सदा मान्य होगा। जो शुद्धिकरण का जल छिड़के वह अपने वस्त्र धोए। जो शुद्धिकरण का जल स्पर्श करता है वह शाम तक अशुद्ध रहेगा। वह सब वस्तुएँ अशुद्ध हो जाएँगी जिनका स्पर्श अशुद्ध व्यक्ति करता है, और जो उनका स्पर्श करेगा वह भी शाम तक अशुद्ध रहेगा।
स्तोत्र ग्रंथ अध्याय अठातर। किंतु वे अपने मुख से उसे धोखा देना चाहते थे। उनकी जीवा उससे झूठ बोलती थी, क्योंकि उनके हृदय में उसके प्रति निष्ठा नहीं थी। उन्हें उसके विधान का भरोसा नहीं था। फिर भी दयासागर प्रभु ने उनका अपराध क्षमा कर उन्हें विनाश से बचा लिया। उसने बारंबार अपना कोप दबाया, उसने अपना क्रोध नहीं भड़कने दिया। उसे याद रहा कि वे हाड़ मांस भर हैं, श्वास मात्र जो निकलकर नहीं लौटता। कितनी बार उन्होंने मरुभूमि में उसके विरुद्ध विद्रोह किया, निर्जन स्थान में उसके विरुद्ध अपराध किया। उन्होंने बारंबार ईश्वर की परीक्षा ली, वे इस्राएल के परम पावन ईश्वर को चिढ़ाते रहे।
उन्हें उसकी शक्ति याद नहीं रही, वह दिन जब उसने उनको शत्रुओं से छुड़ाया था। किस प्रकार उसने मिस्र को अपने चिन्ह दिखाए और तनिस के निवासियों को अपने चमत्कार। उसने वहाँ की नहरों और नदियों को रक्त में बदल दिया, जिससे वे जल ना पी सकें। उसने उन पर डांस छोड़ दिए जो उन्हें काटते थे और उनके बीच मेढक भेजे तो उन्हें सताते थे। उसने उनकी फसलें टिड्डों को दे दी, उनके घोर परिश्रम का फल टिड्डियों को। उसने ओलों से उनकी दाखबारियों को नष्ट किया और पाले से उनके गुलर के पेड़ों को। उसने उनके पशुओं पर ओले बरसाए और उनकी भेड़ बकरियों पर बिजली गिराई। उसने उन पर अपना प्रचंड क्रोध भड़कने दिया, रोष, प्रकोप, संकट और विनाशकारी दूतों का दल। उसने अपने क्रोध पर अंकुश नहीं रखा, उसने उनको मृत्यु से नहीं बचाया, बल्कि महामारी से उनका जीवन समाप्त कर दिया। उसने मिस्रियों के हर पहलौठे को, जवानी की पहली संतान को हाम के तंबुओं में मारा। वह अपनी प्रजा को भेड़ों की तरह निकाल लाया और मरुभूमि में उन्हें झुंड की तरह ले चला। वह उन्हें सुरक्षित और निर्भय ले गया, जबकि समुद्र ने उनके शत्रुओं को निकाल लिया। वह उन्हें अपने पवित्र देश ले चला, उस पर्वत तक जिसे उसके बाहुबल ने जिताया था। उसने उनके सामने से राष्ट्रों को मार भगाया। उसने भूमि को बांटकर उन्हें विरासत के रूप में दे दिया। उसने दूसरों के तंबुओं में इस्राएल के वंशों को बसाया। फिर भी विद्रोही बनकर उन्होंने सर्वोच्च ईश्वर की परीक्षा ली और उसके नियमों का पालन नहीं किया। वे भटक गए और अपने पूर्वजों की तरह विश्वासघाती बने। वे धोखा देने वाले धनुष की तरह मुड़ गए।
उन्होंने अपने पहाड़ी पूजास्थानों द्वारा उसे क्रोधित किया और अपनी देवमूर्तियों द्वारा उसे चिढ़ाया। यह सुनकर प्रभु क्रुद्ध हुआ और उसने इस्राएल का परित्याग कर दिया। उसने शीलो में अपना निवास छोड़ दिया, अपना वह तंबू जहां वह मनुष्यों के बीच रहता था। उसने मंजूषा को अपने सामर्थ्य और गौरव के प्रतीक को शत्रुओं के हाथ पड़ने दिया। उसका क्रोध अपनी प्रजा पर भड़क उठा। उसने उसे तलवार का शिकार होने दिया। अग्नि उनके युवकों को निगाल गई, उनकी युवतियों के विवाह गीत नहीं सुनाई पड़े। उनके याजक तलवार से मारे गए और उनकी विधवाएं शोक गीत भी नहीं गा सकीं। तब प्रभु मानो नींद से जाग उठा, योद्धा की तरह जो मदिरा पीकर ललकारता है। उसने अपने शत्रुओं को महामारी से सताया और उन्हें सदा के लिए अपमानित किया। उसने यूसुफ का निवास त्याग दिया, उसने एफ्राइम के वंश को नहीं चुना। उसने यूदा के वंश को चुना, सिय्योन के पर्वत को जिसको वह प्यार करता है। उसने ऊंचे पर्वतों के सदृश अपना मंदिर बनवाया, पृथ्वी के सदृश जिसे उसने सदा के लिए स्थापित किया। उसने अपने सेवक दाऊद को चुना, उसे भेड़शाला से निकाल लिया। उसने भेड़ें चराने वाले को बुलाया और उसे अपनी प्रजा याकूब का, अपनी विरासत इस्राएल का चरवाहा बनाया। दाऊद ने सच्चे हृदय से उन्हें चराया और कुशल हाथों से उनका नेतृत्व किया। प्रेरित चरित अध्याय चौदह। इकोनियम में धर्म प्रचार। इकोनियम में भी उन्होंने सभागृह में प्रवेश किया और ऐसा भाषण दिया कि यहूदी तथा यूनानी दोनों बड़ी संख्या में विश्वासी बन गए। किंतु जिन यहूदियों ने विश्वास करना अस्वीकार किया था, उन्होंने गैर यहूदियों को उभाड़ा और उनके मन में भाइयों के प्रति द्वेष भर दिया। पौलुस तथा बारनबस कुछ समय तक वहां रहे और प्रभु पर भरोसा रखकर निर्भीकतापूर्वक प्रचार करते रहे। प्रभु भी उनके हाथों द्वारा चिन्ह तथा चमत्कार दिखाकर अपने अनुग्रह का संदेश प्रमाणित करते थे।
इसका परिणाम यह हुआ कि नगर की जनता में फूट पड़ गई। कुछ लोगों ने यहूदियों का और कुछ लोगों ने प्रेरितों का पक्ष लिया। तब नगर के शासकों के सहयोग से गैर यहूदियों तथा यहूदियों ने प्रेरितों पर अत्याचार तथा पथराव के लिए आंदोलन आरंभ किया। प्रेरितों को इसका पता चला और वे लुकायोनिया के लुस्त्रा तथा देरबे नामक नगरों और उनके आसपास के प्रदेश की ओर भाग निकले और वहां सुसमाचार का प्रचार करते रहे। लुस्त्रा के लंगड़े को स्वास्थ्य लाभ। लुस्त्रा में एक ऐसा व्यक्ति बैठा हुआ था जिसके पैरों में शक्ति नहीं थी। वह जन्म से ही लंगड़ा था और कभी चल फिर नहीं सका था। वह पौलुस का प्रवचन सुन ही रहा था कि पौलुस ने उस पर दृष्टि गड़ाई और उसमें स्वस्थ हो जाने योग्य विश्वास देकर ऊंचे स्वर में कहा, उठो और अपने पैरों पर खड़े हो जाओ। वह उछल पड़ा और चलने फिरने लगा। जब लोगों ने देखा कि पौलुस ने क्या किया है तो वे लुकाउनियाई भाषा में बोल उठे, देवता मनुष्यों का रूप धारण कर हमारे पास उतरे हैं। उन्होंने बारनबस का नाम जियोस रखा और पौलुस का हेरमेस, क्योंकि वह प्रमुख वक्ता था। नगर के बाहर जियोस का मंदिर था। वहां का पुजारी माला पहने संडों के साथ फाटक के पास आ पहुंचा और वह जनता के साथ प्रेरितों के आदर में बलि चढ़ाना चाहता था। जब बारनबस और पौलुस ने यह सुना तो वे अपने वस्त्र फाड़कर यह पुकारते हुए भीड़ में कूद पड़े, भाइयों, आप यह क्या कर रहे हैं? हम भी तो आप लोगों के समान सुख दुख भोगने वाले मनुष्य हैं। हम यह शुभ संदेश देने आए हैं कि इस निसार देवताओं को छोड़कर आप लोगों को उस जीवंत ईश्वर की ओर अभिमुख हो जाना चाहिए, जिसने आकाश, पृथ्वी, समुद्र और उनमें जो कुछ है वह सब बनाया। उसने पिछले युगों में सब राष्ट्रों को अपनी अपनी राह चलने दिया। फिर भी वह अपने वरदानों द्वारा अपने विषय में साक्ष्य देता रहता है। वह आकाश से पानी बरसाता और अच्छी फसलें उगाता है। वह भरपूर अन्न प्रदान कर हमारा मन आनंद से भरता है।
इन शब्दों द्वारा उन्होंने भीड़ को कठिनाई से अपने आदर में बलि चढ़ाने से रोका। प्रथम प्रचार यात्रा की समाप्ति। इसके बाद कुछ यहूदियों ने अंताकिया तथा इकोनियम से आकर लोगों को अपने पक्ष में मिला लिया। वे पौलुस को पत्थरों से मारकर और मरा समझकर नगर के बाहर घसीट ले गए। किंतु जब शिष्य पौलुस के चारों ओर एकत्र हो गए तो वह उठ खड़ा हुआ और नगर लौट आया। दूसरे दिन वह बारनबास के साथ देरबे चल दिया। उन्होंने उस नगर में सुसमाचार का प्रचार किया और बहुत शिष्य बनाए। इसके बाद वे लुस्त्रा और इकोनियम होकर अंताकिया लौटे। वे शिष्यों को ढारस बंधाते और यह कहते हुए विश्वास में दृढ़ रहने के लिए अनुरोध करते कि हमें बहुत से कष्ट सहकर ईश्वर के राज्य में प्रवेश करना है। उन्होंने हर एक कलीसिया में अध्यक्षों को नियुक्त किया और प्रार्थना तथा उपवास करने के बाद उन लोगों को प्रभु के हाथों सौंप दिया, जिसमें वे लोग विश्वास कर चुके थे। वे पिसिदिया पार कर पंफूलिया पहुँचे और पेरगे में सुसमाचार का प्रचार करने के बाद अतालिया आए। वहाँ से वे नाव पर सवार होकर अंताकिया चल दिए, जहाँ से वे चले गए थे और जहाँ लोगों ने उस कार्य के लिए ईश्वर की कृपा मांगी थी, जिसे उन्होंने अब पूरा किया था। वहाँ पहुंचकर और कलीसिया की सभा बुलाकर वे बताते रहे कि ईश्वर ने उनके द्वारा क्या-क्या किया और कैसे गैर यहूदियों के लिए विश्वास का द्वार खोला। वे बहुत समय तक वहाँ शिष्यों के साथ रहे।